आज का शब्द सीरीज में दोस्तों आपका स्वागत है। आज जो हमने पहला शब्द लिया है वह Palm sunday है, P A L M S U N D A Y. यह एक विशेष रविवार है। विशेष रविवार के साथ साथ यह एक विशेष त्यौहार का दिन है जो क्रिश्चियन कम्युनिटी वाले मनाते हैं और यह ईस्टर के पहले वाला रविवार Palm sunday. इस शब्द की उत्पत्ति आज से 2000 वर्ष पहले हुई थी। इसके पीछे यह धारणा है कि यरूशलेम में ईसा मसीह प्रवेश किए थे। वह जब प्रवेश किए थे तो उन्हें राजा रूप में माना गया था और उस समय से यह एक प्रथा चल पड़ी है कि हर ईस्टर के पहले वाले रविवार को Palm sunday के रूप में मनाया जाएगा। चूँकि यह क्रिश्चियन समुदाय वालों के लिए एक विशेष दिन होता है तो आज के दिन विभिन्न प्रकार के विभिन्न चर्चों में आयोजन किए जाते हैं और इस आयोजन में ईसा मसीह का स्वागत पाम ट्री के पत्ते या फिर अन्य क्षेत्रीय स्थानीय पौधे के पत्ते से किया जाता है। इस क्रम में अगला शब्द है Mass. Mass का अर्थ होता है गैदरिंग, अगर Christianity का लेते हैं, और दूसरे शब्दों में अगर कहें तो यह क्राउड या ग्रुप होता है। इसका एंटोनिम है इंडिविजुअल या फिर एकल व्यक्ति। इसका भी प्रयोग धार्मिक अनुष्ठान के रूप में होता है। इस क्रम में अगला शब्द है solidarity. यह नाउन है, इसका Synonyms होता है एग्रीमेंट या कंसेंसस। इसका एंटोनिम है डिसएग्रीमेंट या फिर एंटागोनिज्म। इसी क्रम में अगला शब्द है Airborne. Airborne का मतलब होता है वायुवाहित। यह विशेषण है, एडजेक्टिव है। Airborne कई तरह से प्रयोग होता है। बीमारियों के मामले में Airborne डिजीजेस कहा जाता है या फिर Airborne जब हवाई जहाज़ हवा में चला जाता है तब उसे कहा जाता है। इसका Synonyms फ्लोटिंग या फिर होवरिंग होगा। इसका एंटोनिम ग्राउंडेड होगा, अर्थात ज़मीन पर। कोरोना का जब से प्रकोप प्रारंभ हुआ है तब से अंग्रेजी भाषा और हिंदी भाषा को भी कई नए नए शब्द मिले हैं। इसी क्रम में आज का नया शब्द है इन्फोडेमिक। इन्फोडेमिक जो शब्द है यह दो शब्द इंफॉर्मेशन और एपिडेमिक से मिलकर इन्फो और डेमिक निकाल लिया गया, वहाँ से यह इन्फोडेमिक बना है। यह नाउन है, इसका मतलब है गलत सूचना, भ्रमित करने वाली जानकारी या फिर भ्रामक सूचना।